हेलो बच्चों, क्या हालचाल। अगर आप बैंकिंग की और SSC की किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको पता होगा कि टाइम का कितना इंपॉर्टेंस है, और उस टाइम की इंपॉर्टेंस के लिए आपको कुछ शॉर्टकट बहुत है, जरूरी है जो आपको आने चाहिए। आज के सेशन में मैं आपको सिखाऊँगा SQUARE ROOT कैसे हम जल्दी निकाल सकते हैं, तीन डिजिट के नंबर का SQUARE ROOT हम जल्दी कैसे निकाल सकते हैं। तो आपने अगर कभी भी SQUARE ROOT निकाले होंगे, जैसे आपसे मैं बोलता हूं रूट हंड्रेड, आप बोलोगे यार ये तो बहुत आसान दिया है, रूट हंड्रेड तो दस होता है। मैं आपसे बोलता हूं रूट वन ट्वेंटी वन, आप बोलोगे ग्यारह होता है। मैं आपसे बोलता हूं कि रूट एक सौ चवालीस लिखो तो आप बोलोगे बारह होता है। कहोगे ये क्या पूछ रहे हो, तो सबको पता है भाई, जो भी बच्चा बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहा है या SSC कर रहा है वो जानता है कि अगर मैं यहाँ वन सिक्सटी नाइन लिख दूं थर्टीन, अगर मैं लिख दूं वन नाइनटी सिक्स तो ये हो जाएगा फोर्टीन। प्रॉब्लम इनमें नहीं है, प्रॉब्लम है अगर मैं आपसे बोलता हूं कि बताओ भाई रूट एक सौ छह क्या होगा, ये क्या होगा, इसको हम कैसे जल्दी कैलकुलेट कर सकते हैं। और आज की क्लास करने के बाद आप ये जो वैल्यू है ये दो से तीन सेकंड में सॉल्व कर सकते हो, मैं मजाक नहीं कर रहा हूं। और एग्जाम्स में अगर आपका किसी क्वेश्चन में आपके दस से पंद्रह सेकंड मैंने बचा दिए तो इस क्लास को इंपॉर्टेंस आपको तब याद आएगी कि हम कैसे इस वैल्यू का, हम कैसे इस वैल्यू का शॉर्टकट जल्दी निकाल लेंगे, या हम कैसे वन थर्टी टू का अंडर रूट मुझे निकालना हो कैसे हम जल्दी कर लेंगे। तो इस शॉर्टकट का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो कहां से आता है, आप यहां पर एक चीज नोटिस करो, जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिए हैं, इन एग्जाम्पल में आप एक चीज नोटिस कर रहे होगे, वो ये है कि देखो जब सौ का वर्गमूल किया तो दस आया, एक सौ इक्कीस का वर्गमूल किया तो ग्यारह आया। बताओ सौ से एक सौ इक्कीस में कितना बढ़ रहा है, इक्कीस बढ़ रहा है। अगर अंडर रूट के अंदर इक्कीस बढ़ रहा है तो यहां दस से ग्यारह हो जा रहा है। इधर एक सौ इक्कीस से एक सौ चवालीस बढ़ रहा है, कितना बढ़ रहा है, एक सौ इक्कीस से चवालीस तेईस बढ़ रहा है, तो यहां पर ग्यारह से बारह हो गया। इधर एक सौ चवालीस से एक सौ उनहत्तर कितना बढ़ रहा है, पच्चीस बढ़ रहा है। एक सौ चवालीस में पच्चीस जोड़ो एक सौ उनहत्तर आएगा, और यहां पर ग्यारह बारह से तेरह हो गया। तो यहां पर एक रिलेशन आपको समझ में आ रहा है, ध्यान देना इस चीज को। सौ, एक सौ चवालीस, नहीं एक सौ इक्कीस लिखते पहले, एक सौ इक्कीस, एक सौ चवालीस, one sixty nine, one ninety six, एक बहुत बढ़िया पैटर्न है आपके सामने, अभी आपको समझ में आ जाएगा। टू टू फाइव, इन पांच नंबर में आपको मैं पैटर्न सिखा देता हूं और उस पैटर्न का यूज हम बार बार करने जा रहे हैं। देखो यहां पर कितना बढ़ रहा है, प्लस इक्कीस, यहां पर कितना बढ़ रहा है बताओ, तेईस बढ़ रहा है, है ना, एक सौ इक्कीस, एक सौ चालीस, तेईस बढ़ रहा है। और यहां पर कितना बढ़ रहा है, प्लस पच्चीस बढ़ रहा है। यहां पर कितना बढ़ रहा है, सत्ताईस बढ़ रहा होगा। यहां पर कितना बढ़ रहा है, आ, चार, उनतीस। अब आप बोलोगे यार तो ये तो पैटर्न हो गया, यहां पर इक्कीस, तेईस, पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस, ये तो पैटर्न बन गया। अच्छा, एक और बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न आप नोट करो यहां पर, ये है दस का स्क्वायर, ये है ग्यारह का स्क्वायर, ये है बारह का स्क्वायर, ये है तेरह का स्क्वायर, ये है चौदह का स्क्वायर, ये है पंद्रह का स्क्वायर। तो ये जो इक्कीस है ये दस गुणा दो प्लस एक नहीं दिख रहा है, दिस इज दस में दो गुणा करो एक जोड़ो इक्कीस, ग्यारह में दो गुणा करो एक जोड़ो तेईस, बारह में दो गुणा करो एक जोड़ो पच्चीस, तेरह में दो गुणा करो एक जोड़ो तेरह दूनी छब्बीस प्लस एक सत्ताईस, चौदह में दो गुणा करो एक जोड़ो उनतीस। तो यहां पर एक लॉजिक ये कहता है कि अगर सौ का अंडर रूट निकालना जो कि दस है, एक सौ इक्कीस, अगर मैं सौ में इक्कीस जोड़ दूं, दस का दुगना प्लस एक जोड़ दूं तो वो आएगा एक सौ इक्कीस, और यहां पर हमारा SQUARE ROOT की वैल्यू एक बढ़ रही है। एक सौ इक्कीस का अंडर रूट करोगे वो होगा ग्यारह। अगर मैं एक सौ इक्कीस में ग्यारह का डबल प्लस एक जोड़ दूं तो हो जाएगा एक सौ चौवालीस, जो कि है बारह का स्क्वायर। बस यही शॉर्टकट हमें समझना है, यही शॉर्टकट हमें समझना है। अब जो मैंने बताई बात, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसके हम शॉर्टकट कैसे बनाते हैं। तो यहां पर देखो एक सौ चौवालीस का वर्गमूल है बारह, इसमें अगर मैं एक सौ चौवालीस में मैं ऐड करता हूं पच्चीस तो ये आएगा एक सौ उनहत्तर, जिसका वर्गमूल है तेरह। तो इधर पच्चीस ऐड करने से इधर एक बढ़ गया, वर्गमूल में एक बढ़ गया, बारह से तेरह हो गया। उसी तरह से एक सौ उनहत्तर में सत्ताईस जोड़ो, ये आएगा एक सौ छियानवे, उसका अंडर रूट चौदह। तो ये जो जोड़ना है ये कैसे समझते हैं इन बातों को, तो अब अब इस लॉजिक शॉर्टकट पे आते हैं। मैंने आपको बता दिया कि यहां पे हो क्या रहा है। देखो अब जरा इस एग्जाम्पल को देखते हैं। मुझे एक सौ छह का वर्गमूल निकालना है। मैंने बोला कि भाई सौ का वर्गमूल होता है दस, मैंने बोला कि एक सौ इक्कीस का वर्गमूल होता है ग्यारह, तो सौ से बढ़ रहा है ये एक सौ इक्कीस, मतलब इक्कीस बढ़ रहा है, तो यहां पर वैल्यू बढ़ रही है दस से एक ग्यारह। लेकिन अगर एक सौ छह आ जाए, अब ध्यान देना शॉर्टकट क्या है, अगर एक सौ छह आ जाए तो सौ में कितना बढ़ा है, सौ में कितना बढ़ा है, छह बढ़ा है, यहां पर छह बढ़ रहा है, सौ में छह बढ़ रहा है, और हम जानते हैं इक्कीस बढ़ने पर एक वैल्यू बढ़ती है। अगर यहां सौ में इक्कीस बढ़ाऊंगा तो यहां पर दस से ग्यारह एक वैल्यू बढ़ रही है, तो इधर एक सौ छह। अब ये तो कंफर्म है ना कि एक सौ छह जो होगा वो दस दशमलव समथिंग होगा, क्योंकि एक सौ छह पूरा पूरा तो वर्गमूल होगा नहीं, ये दस दशमलव होगा। तो अब एक सौ छह दस दशमलव, अब वो समथिंग होगा, तो समथिंग क्या होगा वो लॉजिक समझना। इक्कीस बढ़ने पर वर्गमूल बढ़ता है कितना, एक। देख रहे हो आप, 100 से 21 होने पर वर्गमूल बढ़ रहा है एक, तो 21 बढ़ने पर एक, तो 6 बढ़ने पर कितना, 6 बढ़ने पर कितना बढ़ेगा, छह बटे इक्कीस। तो बस यहां पर छह बटे इक्कीस आ जाएगा, ये आपका वर्गमूल हो गया। इसको आप सिंप्लीफाई कर लो, इसको और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। दिस इज टेन पॉइंट तीन से दो बार, तीन से सात बार, और दो बटे सात को सॉल्व कर लो तो ये जाएगा टेन पॉइंट टू, सात दूनी चौदह बचे साठ, सात अट्ठे छप्पन, टेन पॉइंट टू एट। तो इस अंडर रूट वन जीरो सिक्स का जो वर्गमूल होगा वो टेन पॉइंट टू एट होगा। आप अपने इस क्लास को देखते वक्त अपने साथ में रखना कैलकुलेटर। 106 का वर्गमूल अगर मैं करता हूं तो आता है टेन पॉइंट टू नाइन। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि ये कोई एग्जैक्ट मेथड नहीं, लेकिन इससे, इससे डेसिमल के सेकंड प्लेस पर प्लस माइनस zero point zero five की एरर होती है। इसका एक्चुअल आंसर जो आ रहा है वो आ रहा है ten point two nine five something, मेरा आया टेन पॉइंट टू एट, तो बहुत क्लोज आंसर आ गया। ये जो मेथड है यहां से आप आंसर क्लोज कर सकते हो क्योंकि एग्जाम में इसको सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो मैंने क्या बात समझाई, अब आप ध्यान देना इस बात को दोबारा से। एक बार मैं आपको एक एग्जाम्पल और ले रहा हूं और फिर बात समझते हैं कि यहां पर होता क्या है। मान लो कि मैं एक नंबर ले लेता हूं, मैंने मान लिया एक नंबर ले लिया वन एट्टी, मुझे इसका वन एट्टी ना लेते हैं, वन एट्टी नहीं वन एट्टी वन ले लो, ठीक है। हमने वन एट्टी वन ले लिया। अब आपको ये समझना है कि वन एट्टी वन किसके बीच में है, ये रूट एक सौ उनहत्तर और एक सौ छियानवे के बीच में है। अगर ये होता तो ये होता चौदह, नहीं ये होता तेरह और ये होता चौदह, ठीक है। और वन एट्टी वन क्योंकि इसके बीच में तो इसका आंसर होगा थर्टीन पॉइंट, अगर आप पॉइंट निकाल लो तो आपका क्वेश्चन हो गया। अब ये जो चीजें हैं ना धीरे धीरे आपको समझ में आएंगी, बहुत जल्दी जल्दी आप करना सीख जाओगे। तेरह का वर्गमूल होता है वन सिक्सटी नाइन, घटा दो, ग्यारह में से नौ गए दो और सात में से एक छह गया एक, तो ये जाएगा बारह डिवाइडेड बाई। अब यहां पर क्या करना, नीचे क्या आएगा। अब नीचे का लॉजिक क्या था, मैंने आपको क्या सिखाया था कि वन सिक्सटी नाइन और वन नाइंटी सिक्स इनमें डिफरेंस कितना है, सत्ताईस का डिफरेंस है, है ना। और इधर ये हो गया तेरह, ये हो गया चौदह, तो सत्ताईस इंक्रीज होने पर अंडर रूट कितना इंक्रीज हो रहा है, वन का। तो हमारा कितना है, बारह इंक्रीज हो रहा है ना, तो बारह इंक्रीज होने पर अंडर रूट इंक्रीज होगा बारह बटे सत्ताईस, तो यहां पर आएगा बारह बटे सत्ताईस। अब एग्जाम में तो ये सब करोगे नहीं, तो आप बोलोगे कि सर ने बताया था चार सेकंड तीन सेकंड, तो वो शॉर्टकट है क्या। पहला काम आप देखो वन एट्टी वन किसके बीच में आ रहा है, तेरह और चौदह के बीच में आ रहा है, तेरह पॉइंट लिख दिया। फिर इनका अंतर ले लो, तेरह से घटा लो वन सिक्सटी नाइन, बारह बारह है लिखो। उसके बाद इसका डबल करो, तेरह का डबल प्लस एक सत्ताईस, बस ये करना है सीधे सीधे। डिफरेंस लेना, तेरह दूनी छब्बीस एक सत्ताईस, तो ये आपका आंसर हो गया। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, तीन से चार बार, तीन से नौ बार, तेरह पॉइंट नौ से डिवाइड करो चार को तो नौ चौक छत्तीस बचा चार, थर्टीन पॉइंट फोर फोर। जरा आप अपना कैलकुलेटर यूज करो, आपके पास जो कैलकुलेटर उसको यूज करो, देखो कि जो मैंने बताया क्या वो सही आया गलत आया। इसका आंसर आ रहा है एक्चुअल में तेरह पॉइंट फोर फाइव, तो कितना करेक्ट आंसर आ गया, एक डेसिमल के अंतर आया, वो भी डेसिमल के सेकंड प्लेस पर। तो ये हो गया मेथड। अब इस मेथड पर कैसे हम दो से तीन सेकंड में अंडर रूट करने जा रहे हैं, एक क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। हमारे पास एक सौ पांच का वर्गमूल निकालना है, दो सौ दस का वर्गमूल निकालना है। आप क्या करोगे, इस समय इस वीडियो को पॉज कर लो, ठीक है, और इसको सॉल्व करो, और फिर मेरा देखो कि मैं जो सॉल्यूशन दे रहा हूं क्या वो आपको सही लग रहा है। एक सौ पांच ये दस और ग्यारह के बीच में है, मतलब ये सौ और एक सौ इक्कीस के बीच में है, ये हो गया दस दशमलव। फिर इनका अंतर ले लो पांच, यहां करो पांच, इसका डबल करो और एक जोड़ दो। अब आप सोच रहे होगे कि यार यहां पर दस का डबल किया, दस दूनी बीस और एक इक्कीस, ये क्यों आता है, मैंने पूरा समझा दिया। अब आप सोचोगे यार ये तो सॉल्व करना, फिर एक टेढ़ी खीर है, थोड़ा टिपिकल है। तो यहां पर ध्यान रखना, जब डिवीजन करते वक्त कोई वैल्यू थोड़ी डिफिकल्ट आ जाए, भाई पांच को इक्कीस से डिवाइड करोगे बहुत टाइम वेस्ट होगा, तो यहां पर किसी भी वैल्यू को एक कम ज्यादा कर सकते हो, चाहो तो ऊपर की वैल्यू चाहो तो नीचे की वैल्यू। अब आपको दिख रहा होगा कि इक्कीस जो है इसको अगर मैं एक कम कर दूं, मतलब मैं इसको जीरो कर दूं, तो मेरे लिए वन बाई फोर हो जाएगा, टेन पॉइंट, ये हो गया one by four, one by four होता है टेन पॉइंट टू फाइव। तो इससे ज्यादा अंतर नहीं आता है, इससे हमारा क्वेश्चन जल्दी हो जाता है, हमारे सेकंड्स बचते हैं, हमारा टाइम बचता है। अगर एक सौ पांच का अंडर रूट करोगे तो आएगा टेन पॉइंट टू फोर। मैंने अप्रोक्सीमेट किया, थोड़ा पास किया, तब भी आंसर मेरा टेन पॉइंट टू फाइव आ गया। अब देखते हैं दो सौ दस क्या होगा। ये एक सौ छियानवे का अंडर रूट और दो सौ पच्चीस के बीच में, मतलब चौदह और पंद्रह के बीच में लिखो चौदह पॉइंट, चौदह का वर्ग होता है वन नाइनटी सिक्स, ये हो गया चौदह, यहां पर चौदह लिखो, यहां पर लिखो उनतीस, चौदह दूनी अट्ठाईस प्लस एक उनतीस, ये कर लो अट्ठाईस, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो दिस इज फोर्टीन पॉइंट एक बटे दो, एक बटे दो पॉइंट फाइव जीरो। देखो चेक करो, अपना कैलकुलेटर उठाओ और चेक करो कि मैंने जो वैल्यू निकाली है क्या वो सही है। मैं भी चेक करता जा रहा हूं और आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ आपको मजा आया। देखो मैंने क्या किया, यहां पर वैल्यू को एक कम किया, उसके बाद भी मेरा एक्चुअल आंसर आ रहा है। इस क्वेश्चन का एक्चुअल आंसर है फोर्टीन पॉइंट फोर नाइन, तो कितना क्लोज हो गया ना। तो क्या समझ में आया तुम लोगों को? अभी यहां पर जो बातें मैंने बताई वो बहुत काम की है। पहला काम ये करो कि देखो कि अंडर रूट के अंदर नंबर किसके आसपास है, एक सौ पांच, सौ और एक सौ इक्कीस के बीच में, तो मतलब मेरा आंसर टेन पॉइंट समथिंग होगा। आपको एक से लेकर तीस तक के स्क्वायर जरूर याद होने चाहिए इन क्वेश्चंस को करने के लिए। अच्छा, उसके बाद मैंने क्या किया, लिखा यहां पर दस है ना, मैंने लिखा यहां पर दस और दस का स्क्वायर करो, घटा दो, पांच आया, पांच यहां लिखो, इसका डबल करके एक जोड़ दो, एक जोड़ने पे कट नहीं रहा है तो मैंने इसको बीस कर दिया, क्योंकि ये आएगा पांच बटे इक्कीस, इक्कीस कटेगा नहीं पांच से, तो मैंने बीस कर दिया, पांच से चार बार, एक बटे चार होगा पॉइंट टू फाइव। दो सौ दस था मेरे पास, ये एक सौ छियानवे और दो सौ पच्चीस के बीच में है, ये वर्ग है चौदह के, ये पंद्रह के, एक सौ छियानवे लिखो, चौदह आएगा डिफरेंस, तो ये हो गया चौदह का चौदह पॉइंट समथिंग, ये डिफरेंस यहां आएगा, इसका डबल का एक जोड़ लो उनतीस, लेकिन उनतीस से कटेगा नहीं तो मैंने इसको अट्ठाईस कर दिया, वन बाई टू और वन बाई टू होता है पॉइंट फाइव, तो मेरा आंसर हो गया फोर्टीन पॉइंट फाइव। अब मैं अगला क्वेश्चन थोड़ा तेज करूंगा और आपको समझ में आना चाहिए कि ये क्वेश्चन कितना जल्दी आप कर सकते हो। जैसे आपके सामने क्वेश्चन है, अभी वीडियो पॉज कर लो, मैं आपको बताऊंगा इसका करने का शॉर्टकट क्या होता है। देखो थ्री थर्टी वन हमारे पास है, थ्री थर्टी वन अंडर रूट है हमारे पास, मैं लिखूंगा इसको एटीन पॉइंट, क्योंकि अट्ठारह का स्क्वायर थ्री ट्वेंटी फोर होता है, घटाओ सात आएगा, अट्ठारह का डबल छत्तीस प्लस एक सैंतीस। अच्छा अभी तो कुछ हो नहीं रहा है, यहां पर कुछ भी नहीं हो रहा है, तो अब क्या करोगे आप, अगर मैं इसको सॉल्व भी करता हूं तो देखो ऐसा होगा एटीन पॉइंट, अगर ये सत्तर होता, सैंतीस से डिवाइड करो सत्तर को एक बार जाएगा, है ना, बल्कि अगर मैं इसको इसको चौहत्तर मान लूं, मतलब मैं सत्तर को सैंतीस से डिवाइड करूंगा, डेसिमल इसको चौहत्तर कर लो, सैंतीस से दो बार जाएगा, तो eighteen point two zero approximate answer आ गया। हो गया क्वेश्चन हमारा। हमें तो अप्रोक्सीमेशन करना है ना कि मुझे देखना है कितना पास होने जा रहा है। अगला क्वेश्चन देखो थ्री एट्टी सेवन। अब आप जब इस थ्री एट्टी सेवन को देखोगे तो ये होगा नाइनटीन पॉइंट समथिंग, नाइनटीन होता है थ्री सिक्सटी वन, ये हो गया छह, ये हो गया दो, छब्बीस, नाइनटीन का डबल उन्नीस दूनी अड़तीस प्लस एक उनतालीस, तो तेरह से दो बार, तेरह से तीन बार, जैसे नाइनटीन पॉइंट सिक्स सिक्स। इसका एक्चुअल आंसर कितना है? इसका एक्चुअल आंसर है नाइनटीन पॉइंट सिक्स सेवन। आपको मजा आएगा, आप कमेंट सेक्शन में लिखो कि ये चीजें आपको समझ में आ रही हैं, आप कमेंट करके लिखो कि आपको ये चीजें समझ में आ रही हैं, और मैं ऐसे बहुत सारी वीडियोज लाता रहूंगा, प्लेलिस्ट में आपको चीजें मिल जाएंगी। फोर फिफ्टी सिक्स का अंडर रूट करना है मुझे, तो हम जानते हैं इक्कीस का स्क्वायर होता है फोर फोर वन, ये हो गया पांच, ये हो गया पंद्रह, तो ये हो गया पंद्रह, इक्कीस का डबल करो बयालीस प्लस एक तैतालीस। अब यहां पर प्रॉब्लम क्या है कि ये दोनों कट नहीं रहे, तो उसको बयालीस कर लो, एक कम कर दो जिससे कट जाएगा तीन से पांच बार, तीन से चौदह बार, तो इक्कीस दशमलव चौदह से डिवाइड करो पांच को, तो चौदह तिया बयालीस बचा आठ, चौदह पंजे सत्तर, छह ले लो, twenty one point three six. जरा चेक कर लो कैलकुलेटर से, मैं भी हर वैल्यू चेक करता जा रहा हूं कि भाई मैं कुछ गलत तो नहीं पढ़ा रहा तुम लोगों को। इसका आंसर आ रहा है twenty one point three five, जबकि मेरा आया twenty one point three six. बहुत प्यार से मेथड करते जाओ, आपको शॉर्टकट बहुत इजी लगने लगेगा। पांच सौ दो, पांच सौ दो किसके स्क्वायर के पास होता है बताओ जरा।
पांच सौ तो बाईस के स्क्वायर के पास होता है, ट्वेंटी टू, फोर एट्टी फोर, बारह में से चार गया आठ, एक अट्ठारह, तो हो जाएगा अट्ठारह और बाईस का डबल चौवालीस प्लस एक पैंतालीस, है ना, नौ दूनी अठारह, नौ पंजे पैंतालीस, तो ट्वेंटी टू पॉइंट फोर। चेक कर लो कैलकुलेटर निकाल के, चेक कर लो, बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट फोर जीरो। आप इस मेथड को तैयार कर लो। मैंने इससे पहले स्क्वायर का मेथड सिखाया था, अब मैंने सिखाया आपको SQUARE ROOT का। मजे से मेथड करते रहो, शॉर्टकट क्लास ही चलती रहेगी आप लोगों की। ये एक प्लेलिस्ट है, आपने अगर पहली क्लास नहीं देखी तो उसको जरूर देख लेना। ये सेकंड क्लास है और इसके आगे भी मैं क्लास देता रहूंगा। और जो भी आपने अब सीखा है इन दोनों क्वेश्चन पे अप्लाई करो and write your answer in the comment section. A question, ये बी क्वेश्चन, तो आंसर लिखना, ए का आंसर ये है, बी का आंसर ये है। देखते हैं कितने लोगों को इस मेथड से आपको हेल्प हो रही है। हमारा केजीएस बैंकिंग का, अ, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको मेरी और अदर टीचर्स की क्लासेस का लिंक मिलता रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में विद सम अदर इंपॉर्टेंट एंड बहुत प्यारे प्यारे शॉर्टकट के साथ।